तो बाबु जहल चाविला मेला पंटित जीने हाथ मेरा है अलो दोस्तों नमस्कार जैहिंद कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूं ठीक होंगे देखें दोस्तों आज हम पहुँच चुके हैं जूरी सिंग जहां पर जो है सहे जूरी सिंग मार्ग और यहां पर दोस्तों ज्फिस गेटसे हम अंदर जाएंगे तिके और जो जूरी सिंग सहीद हुए थे उनके बारे में बहुत कुछ तो नहीं जानता हूं लेकिन मैं चलता हूं बहुत कौन कौन है कोई रहता कि यह देखिए ऐसे ऐसे जो है भीर पूरूस हमारे देश में पैदा हुए थे यूपी में और मैं आपको दिखाता हूं चले आप वीडियों बने रहें चलते हैं तो चलिए दोस्तों चलते हैं अभी हम लोग अंदर प्रिवेस कर चुके हैं देखें यहां पर जो है बहुत डिखाते हैं जो यहां राम का मंदिर है तो यह देखिए यहां का फैसलीटी भी अच्छा है और यह आप देख सकते हैं इधर सब बनाया गया है तो यह दिखे हम पहुँच चुके हैं उनके पास तो आपको करीवी से दिखा देए जो है तो यह देखें दोस्तों यही थे जुरी सिंग और यहां पर जो है इनका स्थापना किया गया था मुर्ति है और यह देखें इनका जीवन परचे यहां पर है आप पढ़ सकते हैं पूरी डिटेल इनका जीवन परचे यहीं पर है यह देखें आप वीडियो को रोक कर पढ़ सकते हैं और इधर सब ऐसा ही है और वहाँ पर राम मंदिर भी है, तो चलिए वहाँ पर देखते हैं कोई हो तो उनसे जो है अच्छी खासी जनकारियां आपको देते हैं इस इन बीर पुरूस के बारे में, तो दोस्तों यहाँ देखिए जो है यहाँ आज पडोस में जो है घर यहाँ पडोस के लोग कुछ बच रहुते हैं भाई आपना नाम बता दीजें आप यहाँ क्वास कर दोस्तों आपको कितनी जानकारियां क्या जांते हैं जूरी सिंग जो साहीड हुए है जो कि यहाँ तो दोस्तों अभी इनको बहुत कम जानकार है कोई बात में बच्चे हैं अभी थोड़ा सा हेजिटेशन भी है इनके पास तो नो प्रॉब्लमेटा और यहां पर देखिए गड़ेश जी की मूर्ती भी है राम मंदिर भी है चले अभी सूज उतारते हैं फिर चलते हैं दिखाते हैं आप ऐसे चली आई तो यह देखिए दोस्तों यहां पर अच्छा खासा घंटा भी है चलते हैं अंदर आच चुके हैं यह देखे गड़ेश जी की मूर्ती है यहां पर गड़ेश जी भी है अच्छा है और यहां पर भाई कौन दे होता है अक्सर तो पीपर में सनी देव अबरम बाब यही सब रहते हैं और यहां देखें राम मंदिर है बहुत बढ़ियां बना गया है और यहां पर कोई रहता होगत हम आप से मिल लवाते हैं वो पूरी जनकारी आपको देंगे यह देखें यहां पर भाइश सनिद्यों है और मंदिर भी है दोस्तों यहां पर पीछे जो है एक बहुत बड़ा तालाब है तो इसका भी कोई रहस्य होगा यहां भी कुछ भूगा होगा तो आएए देखते हैं और बहुत ही अच्छा खासा बना है तो हम पहुछ चुके हैं तालाब के और अभी यहां तो प्रॉपर रूप से काम नहीं हुआ है क्योंकि अभी काम चल ही रहा है यह देखते हैं दोस्तों यहां पर पंडित जी ने हाथ मेरा उनसे मिलवाते हैं आपको देखते हैं भाई क्या बताएं किधर हैं भाई अच्छा अच्छा तो आप लोग हमेशा आते होंगे हैं हापर है अच्छा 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 तो दोस्तों पंडित अभी सो रहे हैं अराम कर रहे हैं क्योंकि मैं दोपहर में ही आ गया और यह लॉंच का टाइम है और वो जो है अराम कर रहे हैं तो उनको डिस्टरब करना मैं ठीक नहीं समझ रहा हूं तो इसके लिए उनको डिस्टरब नहीं करते हैं तो यह जाल लिजिए आप हमारे यूपी में यह भदों ही जिली में पढ़ता अर् पर जॉरिसिंग सहीद हुए थे और अंग्रेजों को जो है कि मारे थे ना अंग्रेजों से सामना किये था अकेले किसका तो मतलब यहां अगर मिर्जापुर में फासी दी गए तो यहां इनका जो है इस थाल पैसे बना जोकि इनका घर यहीं प्वेदा हुए थे तो दोस्तों इन लोगों का कहना है कि जूरी सिंग यहीं के पैदाशी थे यहीं इनका घर था और इनका मिर्जापुर में फासी दे दिया गया था इनको धोखे से वो भी और फिर भी इन्होंने देश ले बहुत कुछ किया और जो है बहुत लड़ाई लड़े अंग्रेजों और यहां जो है किसका खेती होता था यहां पर पहले तो अब तो नहीं है वो समय सब परिवर्टन हो गया तो यहीं दोस्तों यह लोग यहीं के हैं बगल के ही यह लोग हमेशा ऐसे आते जाते रहते हैं है और वहां पर हैं तो यही सब जनकारिय थी, इनका जो है जीवन परचे यहां पर है मैंने आपको दिखाई दिया और वैसे तो बहुत कुछ मैं जानता नहीं उनके बारे में, फिलाल जो जानता थो बता दिया, तो आज का व्लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगले व्लोग में, अगर आप मारे चैनल पर नहीं है तो इतनी चैनल को सब्सक्राइब करके सब्सक्राइब करें, ओके बाए